Hello students, good morning and Jai Hind to you all. Students, this is my fourth video for class 9th maths chapter number 2 and in this video we shall solve exercise 2.3. So students, here is the first question. Find remainder when x cube plus 3x square plus 3x plus 1 is divided by 2x plus 5. ये फर्स्ट टाइप का क्वेश्चन है। इस टाइप के और भी क्वेश्चंस बुक में गिवन है, एनसीईआरटी बुक में। यहाँ पे मैं एक क्वेश्चन एक्सप्लेन करूँगा, बाकी आप लोगों को खुद से सॉल्व करना है। तो स्टूडेंट्स, यहाँ पे ऐसे क्वेश्चंस को हम लोग रिमाइंडर थ्योरम से सॉल्व करेंगे। रिमाइंडर थ्योरम को मैंने अपनी पिछली वीडियो में एक्सप्लेन किया हुआ है। तो रिमाइंडर थ्योरम के लिए हम लोग क्या करते हैं, जो डिवाइजर है जिससे डिवाइड करना है उस डिवाइजर का हम लोग पहले जीरो फाइंड कर लेते हैं। जीरो फाइंड करने के लिए क्या करना है स्टूडेंट्स, डिवाइजर के इक्वल जीरो राइट करना है और एक्स की वैल्यू फाइंड कर लेनी है। Two x equal minus five, this implies x equals to minus five by two. Now students, अब हम लोगों को क्या करना है कि ये एक्स की वैल्यू, ये जो पॉलिनोमियल गिवन है, यहाँ पे हम लोगों का जो पॉलिनोमियल गिवन है वो है x cube plus three x square plus three x plus one, three x square plus three x plus one, ये हम लोगों का पॉलिनोमियल गिवन है। तो यहाँ पे अब हम लोगों को क्या करना है, इस पॉलिनोमियल में x की वैल्यू पुट कर देनी है। तो x cube means minus five by two whole cube plus three into x square means minus five by two square plus three into x minus five by two plus one. अब यहाँ पे हम लोग सॉल्व करते हैं, माइनस फाइव का cube minus one hundred twenty five by two का cube eight plus three into minus five square twenty five, two square four, यहाँ पे minus three plus three into minus five plus minus minus five three आप fifteen by two plus one. तो स्टूडेंट्स, यहाँ पे अब हम लोगों को सॉल्व करने के लिए यहाँ पे डेनोमिनेटर का एलसीएम लेना होगा। तो एट फोर टू वन का एलसीएम एट माइनस वन हंड्रेड twenty five, यहाँ पे फोर टू जा एट होता है तो फिर ट्वेंटी फाइव थ्री जा सेवेंटी फाइव टू जा one hundred fifty and minus two four जा एट तो फिफ्टीन फोर जा सिक्सटी एंड प्लस वन एट जा एट। तो यहाँ पे हम लोग इसको ऐड कर लेते हैं, one hundred fifty minus one hundred twenty five, पहले माइनस माइनस ऐड कर लेते हैं स्टूडेंट्स। तो minus one twenty five minus sixty ये हो जाएगा minus one hundred eighty five, one hundred fifty plus eight one hundred fifty eight by eight equals to यहाँ पे fifteen minus eight seven, seven minus five two, तो फाइंड होता है minus twenty seven by eight. तो स्टूडेंट्स यहाँ पे ये हम लोगों का जो है ये रिमाइंडर फाइंड होता है, this is remainder. तो स्टूडेंट्स इस तरीके से आप लोग रिमाइंडर फाइंड करने के लिए रिमाइंडर थ्योरम का यूज कर सकते हैं और क्वेश्चन फर्स्ट को सॉल्व कर लेना। अब आते हैं सेकंड टाइप का क्वेश्चन, जो एक्सरसाइज का सेकंड टाइप का क्वेश्चन है उसको हम लोग सॉल्व करते हैं। तो स्टूडेंट सेकंड टाइप के क्वेश्चन में क्वेश्चन नंबर टू यहाँ पे है find remainder when, find remainder when When x cube minus a x square plus six x minus a, x cube minus a x square. तो स्टूडेंट्स ये हम लोगों का क्वेश्चन है, find remainder when x cube minus a x square plus six x minus a is divided by x minus a. तो हम लोग कैसे सॉल्व करना है, स्टेप्स पता है। First we have find zero of divisor, means x minus a, x minus a equals to zero, this implies x equals to a. यहाँ पे हम लोग डिवाइजर का जीरो कैलकुलेट कर लेते हैं। Now students हम लोगों का ये जो पॉलिनोमियल है, ये polynomial p x equals to x cube minus a x square plus six x minus a, ये पॉलिनोमियल गिवन है। यहाँ पे ये x की वैल्यू यहाँ पे पुट कर देंगे हम लोग, x is equals to a, तो a cube minus a into a square plus six into a minus a, a cube minus a cube plus six a minus a, यहाँ plus a cube minus a cube cancel, six a minus a five a. तो स्टूडेंट्स यहाँ पे ये रिमाइंडर हम लोगों का फाइंड हो जाता है। Now students exercise 2.3 का जो थर्ड टाइप का क्वेश्चन है वो है check whether seven plus three x is a factor of three x cube plus seven x. तो इस टाइप के क्वेश्चंस को कैसे सॉल्व करना है स्टूडेंट्स, जब भी ऐसा क्वेश्चन हो, कोई एक पॉलिनोमियल को चेक करना हो वो दूसरे का फैक्टर है कि नहीं, तो इसके लिए हम लोगों को क्या करना है कि हम लोगों को फाइंड करना है इस पॉलिनोमियल से अगर सेकंड पॉलिनोमियल को डिवाइड करते हैं तो रिमाइंडर क्या होता है। तो हम लोगों को रिमाइंडर ही कैलकुलेट करना है अगर फैक्टर चेक करने के लिए आता है तो भी। तो रिमाइंडर करने कैलकुलेट करने के लिए फिर से वही डिवाइजर का हम लोग जीरो कैलकुलेट करेंगे। Seven plus three x equals to zero, three x equals to minus seven, this implies x equals to minus seven by three. अब इसके बाद यहाँ पे रिमाइंडर कैलकुलेट करने के लिए पॉलिनोमियल जो पी एक्स गिवन है वो राइट कर लेते हैं, three x cube plus seven x, यहाँ पे एक्स की वैल्यू पुट करते हैं, x three into x cube means minus seven by three cube plus seven into minus seven by three. तो यहाँ पे three into minus seven power three seven, तो यहाँ पे माइनस सेवन का क्यूब हम लोग राइट करेंगे, minus three hundred forty three, three का cube three into three into three, यहाँ वन थ्री से one three cancel, plus sorry plus seven into minus seven minus forty nine by three. तो स्टूडेंट्स यहाँ पे अब हम लोग फाइंड करें अगर तो minus three hundred forty three by three three या नाइन हो जाता है, minus forty nine by three, L C M लें तो थ्री और नाइन का LCM nine, minus three hundred forty three and minus three nine जा फोर ट्वेंटी सेवन, थ्री नाइन जा ट्वेंटी सेवन, थ्री फोर जा ट्वेल्व टू फोर्टीन। तो स्टूडेंट्स यहाँ पे हम लोग देखते हैं रिमाइंडर जीरो नहीं है, seven three ten, four four eight one nine, three one four.
तो seven three ten, four four eight one nine, three one four, minus four hundred ninety by nine. तो हम लोगों का जो रिमाइंडर है वो ज़ीरो नहीं है। अगर रिमाइंडर ज़ीरो आता तो हम लोग राइट करते this is factor of this polynomial, but यहाँ पे जो रिमाइंडर है वो ज़ीरो नहीं है, इसलिए हम लोग राइट करेंगे seven plus three x, seven plus three x is not a factor of three x cube plus seven x. तो ये हम लोगों का फाइनल आंसर है। ओके स्टूडेंट्स, आज की वीडियो में बस इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग नेक्स्ट एक्सरसाइज सॉल्व करेंगे, उसको हम लोग डिटेल में समझेंगे। Thank you, have a nice day. जय हिंद, जय भारत।